फत्याबाद के रतिया में स्थेते सीनियर सेकेंडरी स्कूल के चात्रों में अचानक छोटी सी बात को लेकर विवाद हो गया विवाद इतना बढ़ गया कि कुछ चात्रों ने मिलकर एक चात्र को गंबी रूप से घायल भी कर दिया जिसके बाद घायल चातर को तुरंत अस्पताल में भरती करवाये गया जानकारी के अनुसार रतिया के सीनियर सेकेंडरी स्कूल के मैदान में कुछ चातर खड़े थे इस दोरान किसी ने वहाँ पर अध्यापक के आने की बात कई तो सभी चातर वहाँ से भागने लगे बताया जा रहा है कि इस भागदौर में ग्यारवी कक्षा के पढ़ने वाले एक चातर का पाउं दूसरे चातर पर पढ़ गया ये उस चातर को अच्छा नहीं लगा आरोप है कि उसने अपने कुछ साथियों उसके साथ मिलकर ग्यारवी के चातर की पिटाई कर दी इतना ही नहीं उसकी पीट कर और किसी नुकीली वस्तू से वार भी किया और इंट मार कर उसे गंभी रूप से घायल कर दिया घटना के बाद आरोपी चातर मौके से भाग निकला जबकि गंभी रूप से घायल चातर को रतिया किनागर के स्पताल में भरती कराये गया वहीं मामले की सूशना पुलिस को दे दी गई वहीं इस मामले में स्कूल प्रिस्पल गोविन शर्मा का क्याना है कि घटना स्कूल परिस्सर के बाहर हुई है उन्हें ये बात घटना के बात पता चरी स्कूल स्टाफ को घायल बच्चे के पास जानकारी लेने के लिए भेजा गया है जानकारी मिलने के बाद ही स्कूल की ओर से कोई और कारवाई की जाएगी विनियूस के लिए अजय महता की रिपॉर्ट गुर्ग्राम समेत हर्याना की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर एक अपडेट आप तक पहुँचे सबसे पहले